आपका श्वागत है आईए आज हम जो आज का वीडियो है उसमें कुछ नई बाते हम लेकर उपस्थित हुए है इसमें वर्ड प्राब्लम है आईए उसको हम पढ़ते हैं विचार करते हैं साल्व करने का प्रयाश करते हैं तो आप समझेए यह जो आपका फ्रस्ट यह देखिये यह लिखा है one notebook has 150 pages each page contains 32 lines find the total number of lines in 20 such notebooks तो देखिये students कोई भी word problem का question होता है उसमें कुछ बाते बताई जाती हैं और कुछ बाते आप से पूछी जाती हैं तो देखिये हम यह इसमें research करते हैं कि इसमें हमें जानकारी क्या है और हमें बताना क्या है तो यह कहता है one notebook has 150 pages यह हमें जानकारी यह हमें प्रस्ण से जानकारी मिल रही है प्रस्ण में यह हमें बताया जा रहा है कि एक notebook है जिसमें की 150 pages हैं each page means प्रतेक page में 32 lines यानि 32 lines हैं अब आप से पूछा जा रहा है यहां से प्रस्ण सुरू हो गया कहता है find the total number of lines यानि आपको कितनी पूरी कितनी लाइने हैं यह आपको ग्याद करना है उसके बाद फिर आप से प्रस्ण याधा हो गया पूरा प्रस्ण यहां से complete होता है in 20 such notebooks यानि 20 पुस्तकों में 20 notebookों में कुल कितनी लाइने हैं यह आपको find करना है तो यहां बिचार करने योगे बात है समझने योगे बात है सोचने योगे बात है आपको अपने दिमाग को creative करने की आवश्यक्ता है तो इसमें क्या करना है हमें जोडना है कि घटाना है कि गुणा करना है कि भाग करना है है तो चार प्रोसेस है ही किसी भी क्यूश्चन में हम जोड घटाना गुणा भागी तो करते हैं लेकिन इस क्यूश्चन में आपको क्या करना है ये समझने की बात है तो देखिए ये जो वन हंडेड फिट्टी पेज़ है एक नोट बुक आपके पास बुक ऐसी होती है ये बुक है तो सपोज माल लीजिए कि इस बुक में 150 पेज है ठीक है नए अब प्रतेक पेज ये कितना हो गया ये ये एक पेज हो गया तो इस साइड में ये एक पेज हो गया दूसरे साइड में दूसरा पेज हो गया तो इस एक पेज में 32 लाइन है, ऐसा आप सपोच कर लिजिए, माल लिजिए, तभी हम क्यूश्चन को साल्व कर पाएंगे, तो इस तरह जो है उस बुक में 150 पेज़ हैं, और एक पेज में 32 लाइन हैं, तो 150 पेज में कुल कितनी लाइन होगी, यह अधिक लाइन होगी, तो अधिक के लिए हम क्या करते हैं, मल्टिप्लिकेशन करते हैं, इसलिए हमें 150 में सबसे पहले 32 का मल्टिप्लिकेशन करना होगा, तो फाइंट टोटल नंबर आफ लाइन्स, तो लिखेंगे हम, तो टोटल नंबर आफ लाइन्स, यहां से हम साल्व करते हैं, यहां हम साल्व total number of lines in a notebook, है ना, notebook, यहां book लिख देखे, तो हम लिखें के 100, 50, इन्टू, 32, है ना, 2, 0, 0, 2, 5, 10, 0, कैरी 1 हो गया, 2, 1 जा 2, प्लस 1, 3 हो जाएगा, यहां, 3, 0, 0, 3, 5, 15, और 3, 1, 3, 3, plus 1 कैरी, कितना हो गया, 4 हो गया, ना, अब इसको हम add कर देंगे, जीरो, जीरो, एट, फोर, यानि यह जो आपकी एक notebook है, one notebook में 48, 4,800 lines होगी, अब आपको 20 books में find करना है, यह तो यह एक book का इतनी lines हो गया, जब आपको 20 books का करना है, तो इतने में आप 20 का multiplication कर देंगे, से सिधर कर दे रहे हैं हम, यह 40, यानि 400, 4000, सारी, 4000, 800 lines में हम 20 notebook का multiply कर देते हैं, यह न, तो यह हो गया 0, यह हो गया 0, यह भी यहाँ भी 0 होगा, 0 से हम multiply कर रहे हैं, तो यहाँ भी 0 होगा, अब 2 से, 200, 200, 286, कैरी 1, 248, प्लस 1, 9 हो गया, अब हम add कर देंगे, 0006, 9, तो यह आपका real answer आ गया, जो पूछा है कि 20 books में कितने line होंगी, तो यह हो गया आपका total lines, है न, यह 20 books में total कितनी lines होंगी, तो यह आगया 96,000 lines होंगे, total, अब इसी तरह हम यह second वाले question पर आते हैं, इसमें देखते हैं कि 1 फैन काश्ट रुपीज 5, 160, पॉइंट, और डेसिमल 5, 0, how much will 120 फैन काश्ट, आपको यह जो क्यूशन दिया है, इसमें एक फैन, पंखा आपने देखा है न, पंखा आपके घरों में होगा, वो जो चलता है, लाइन से, उस पंखे की कीमत, जो है, एक पंखे की कीमत है, 560 फैन काश्ट, यानि 120 पंखों की कीमत आपको फैन करनी है, तो 120 पंखों की कीमत कम होगी की ज़्यादा होगी, dear students, ज़्यादा होगी, ज़्यादा होगी, तो ज़्यादा के लिए हम क्या करते हैं अल्रड़ी, मल्टिप्लाई करते हैं, तो इस क्यूश्चन में भी हम मल्टिप्लाई करेंगे, या लिखे, how much will 120 फैन्स काश्ट, लिख देंगे, the cost of 120 फैन्स, या हम लिखेंगे, 560.50 into 120, इसे मल्टिप्लाई कर देंगे, यहाँ 0, 0, 0, 0, 0, अग 2 से करेंगे, 200, 0, 25, 10, कैरी 1 हुआ, तो यहाँ 0 है, अगर 2 का हम 0 मल्टिप्लाई करेंगे, तो 0 आ जाएगा, उसमें कैरी 1 कर देंगे, तो प्लस 1 कर देंगे, तो यहाँ 1 आ जाएगा, 26, 12, 2 कैरी 1 लगा, 25, 10, प्लस 1, 11 हो गया, अब हम 1 से करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे, 10, 15, 0, 6, 5, add कर देंगे, 0, 0, 0, 5 प्लस 1, 6, यहाँ 2 आ जाएगा, 6 प्लस 1, 7 हो जाएगा, 5 प्लस 1, 6 आ जाएगा, आप डेसिमल देखेंगे, यहाँ 2 डीजीट पर है न, गिल लेंगे, 1, 2, यहाँ 1, 2 हो गया, तो यह आ गया, कितना रुपी जाया है, आपके 120 फैंस की कीमत, कितना आया, 60, 7,260, तो डियर इस्टुडेंट, इन दिस वे, इस तरीके से हम, इस पूरी इक्सरसाइज को साल्व कर सकते हैं, तो अब नई बात लेकर के हम, नेक्स्ट वेडियो में उपस्थित होगे, तब तब के लिए धन्यवाद,